Karma puja, jhur puja, karma dharma 2024 में कब है? भाई बहन का पर्व करमा पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, महत्व। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। करमा पूजा 2024 में कब है? इस साल 14 सितंबर दिन शनिवार को करमा पूजा का व्रत रखा जाएगा। करमा पूजा का मुख्य उद्देश्य होता है बहन अपने भाई की सुख समृद्धि के लिए एकादशी के दिन व्रत रखती हैं। इसके साथ ही अच्छी कृषि और प्रकृति से अच्छी फसल की कामना करती हैं। ऐसे होती है करमा पूजा की शुरुआत। तीज का डाला अहले सुबह नदियों व तालाबों में विसर्जित किया जाता है। वहीं शाम को कुमारी बहनों के द्वारा कर्मा का डाला स्थापित किया जाता है। कुमारी बहनें अपने अपने घरों से गीत गाते हुए बांस के डाला लेकर नदी व तालाब पहुंचती है, जहां से स्नान कर नदियों व तालाबों से डाला में बालू लाकर अखाड़ों में सारी बहनें बैठती हैं। उस दौरान डाला में विभिन्न तरह के बीजों को जौ के साथ बुनती हैं। करमा पूजा विधि। घर के आंगन में जहां साफ सफाई किया गया है वहां विधि पूर्वक करम डाली को गाड़ा जाता है। उसके बाद उस स्थान को गोबर में लीप कर शुद्ध किया जाता है। बहनें सजा हुआ टोकरी या थाली लेकर पूजा करने हेतु आंगन या अखाड़ा में चारों तरफ करम राजा की पूजा करने बैठ जाती है। करम राजा से प्रार्थना करती है कि हे करम राजा, मेरे भाई को सुख समृद्धि देना, उसको कभी भी गलत रास्ते में नहीं जाने देना। यहाँ पर बहन निर्मल विचार और त्याग की भावना को उजागर करती है। यहाँ भाई बहन का असीम प्यार दिखाई देता है। ये पूजा गांव के बुजुर्ग कराता है। करमा पूजा 2024 में कब है? करमा पूजा भारत के कुछ राज्य में ही मनाया जाता है, जैसे झारखंड, बिहार, असम, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल तथा और से भी राज्य में मनाया जाता है। करमा पूजा हर साल भाद्र माह के शुक्ल पक्ष एकादशी को मनाया जाता है। एक बार फिर से मैं बता देती हूँ, करमा पूजा जो है 14 सितंबर दिन शनिवार को मनाया जाएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.